ऑल राइट दोस्तों, तो जिस चीज़ का हम सबको बेसब्री से इंतजार था जो कि था iOS 18, तो फाइनली एप्पल कंपनी ने इसको रिलीज कर दिया है, जिसमें कि हम जाते हैं अपने फ़ोन की सेटिंग में और यहाँ पर जाते हैं जर्नल के अंदर। ये जो सॉफ्टवेयर अपडेट अगर हम बात करें इस पर क्लिक करके तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दो अपडेट एप्पल की तरफ से, जो कि एक है iOS 17.7 और दूसरा जो है यहाँ पर लिखा है also available upgrade to iOS 18। तो जिन लोगों का भी फोन iOS 17 को ही सपोर्ट करता है, यानी कि iOS 17 के बाद उनको iOS 18 का सपोर्ट नहीं मिला है, तो उनके लिए ये अपडेट आ चुका है iOS 17.7, जो कि अगर बात करें तो ये पाँच सौ अड़तालीस पॉइंट चार एम बी का अपडेट देखने को मिल जाता है, जो कि यह है this update provide important security fixes and recommended for all user, यानी कि जितने भी प्रीवियस वर्जन के लोग हैं जो भी iOS 17 ऑपरेट कर रहे हैं, अभी यूज कर रहे हैं, उनके लिए अपडेट है। और उस, और उसी के साथ है यहाँ पर iOS 18 का। तो इसको अपडेट करेंगे, बट उससे पहले मैं आप लोगों को कुछ बता देना चाहता हूँ। ये है आईफोन XR मेरा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आईफोन टेन आर, और अभी ये चल रहा है iOS 17.6.1 पर। अगर हम बात करें इसके अभी अवेलेबल स्पेस की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो छत्तीस पॉइंट अट्ठानबे जी बी है इसकी स्टोरेज अभी अवेलेबल। बाकी अगर मॉडर्न फर्मवेयर की बात कर ले तो six double zero double zero यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बाकी नेटवर्क की अगर बात करें नेटवर्क प्रोवाइडर की, तो यहाँ पर आपको ये देख सकते हो जियो 58.1.1। तो ये सारी चीजें इसके अंदर देखने को मिल जाती है। ये चीज मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, अभी मैं आप लोगों को उस चीज के बारे में बताऊंगा। उसके बाद हम यहाँ पर आ जाते हैं बैटरी सेक्शन में, जो कि ये बैटरी सेक्शन। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ बैटरी हेल्थ की, तो आप लोग अभी देख सकते हो कि 87% मेरी बैटरी हेल्थ है। अब मैंने आपको ये सारी चीजें क्यों दिखाई है, क्योंकि अपडेट के बाद क्या-क्या चेंजेस आने वाला है, बैटरी रिकैलिब्रेट होगी या फिर नहीं, सभी चीजें आपको पता चल जाएगी। तो चलिए करते हैं हम इसको अपडेट, यानी कि उस अपने फोन को iOS 18 पे अपडेट करते हैं। बट उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज बोलना चाहता हूं कि देखो, अपडेट करने से पहले मेक श्योर कि आप अपने आई क्लाउड का बैकअप जरूर बना लेना। एंड सेकेंड चीज ये कि जितने भी आपके बैकअप हैं, जो भी आपका सब कुछ है, उनका सभी का बैकअप बना लेना, व्हाट्सएप वगैरह सभी चीजों का। उसके बाद और उससे भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपको एप्पल आईडी का पासवर्ड अपने भूल गए हो तो उसको जरूर पहले याद कर लेना, उसके बाद इसको अपडेट करना। अब हम बात करते हैं कि जो iOS 18 है उसको अपडेट करने के लिए आपके फ़ोन के अंदर कितना स्पेस होना चाहिए। तो देखो, मैंने आपको दिखाया कि मेरे फ़ोन के अंदर अभी है, आ, यहाँ पर दिखा देता हूँ मैं, आ, यहाँ पर जाकर छत्तीस पॉइंट अट्ठानबे, यानी कि टोटल सैंतीस जीबी के आसपास मेरे फ़ोन के अंदर अवेलेबल स्पेस है। तो जाहिर सी बात है कि आपके भी फ़ोन पे कम से कम बीस जीबी के आसपास जो है अवेलेबल स्पेस होना चाहिए, क्योंकि अपडेट जो है बड़ा है। अभी मैं ग्रीन स्क्रीन वालों के लिए भी बताऊंगा, जिन जो भी आईफोन 13 है, iPhone 13 pro, pro max, 14 और 15 सीरीज, उनके अंदर भी ग्रीन स्क्रीन का इशू आ रहा है। तो उस चीज़ को आप कैसे फिक्स कर सकते हो कि वो इशू ना आए, उसके लिए आपको क्या करना होगा कि अपडेट करने से पहले अपने फ़ोन को फुल चार्ज कर लेना, यानी कि 95 या 100% जितना चार्ज करना चाहते हो उतना चार्ज कर लेना। उसके बाद अपने फ़ोन को किसी नॉर्मल प्लेस यानी जहाँ पे ज़्यादा ना हीट हो ना गर्म हो, कुछ भी नॉर्मल जहाँ पे हो, ठंडा हो, वहाँ पर अपने फ़ोन को रखें, यानी कि आपका फ़ोन हीट ना हो पाए, उसको फिर अपडेट करना और वो भी वाईफाई से करना, फ़ोन के नेट से मत करना, क्योंकि उसकी वजह से ग्रीन स्क्रीन का इशू आता है, क्योंकि सॉफ्टवेयर जो है पूरी तरह से इंस्टॉल नहीं हो पाता है। बाकी आपके पास दूसरा एक ऑप्शन और भी है कि आप अपने पीसी या लैपटॉप से भी iOS 18 पे अपग्रेड कर सकते हो। तो मैंने आपको बता दिया ग्रीन स्क्रीन का क्या है कैसे नहीं। बाकी अगर हम बात करें अब इसको अपडेट करने तो यहाँ पर हम जाते हैं अपग्रेड टू iOS 18 और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि iOS 18 जो कि अगर मैं बात करूँ इसके अपडेट साइज की तो यहाँ three point forty four G B यानी कि तीन पॉइंट चौवालीस जी बी का ये अपडेट है और यहाँ पर आपको काफ़ी चीज़ें देखने को मिल जाती है। तो हम इसको करते हैं अपडेट और अपडेट करने के बाद मैं आप लोगों को मिलता हूँ और दिखाऊंगा कि फ़ोन के अंदर क्या-क्या चेंजेस आए हैं। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ अपने फ़ोन को अपडेट पे, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ अपना पासवर्ड और यहाँ पे जो मेरा अपडेट है फाइनली अपडेट होना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे आता है टर्म एंड कंडीशन, इसको कर लेता हूँ मैं I agree, यहाँ पे एग्री, ठीक है। और अब जो है फाइनली मेरा फ़ोन जो है iOS 18 पे अपडेट होना स्टार्ट हो चुका है और ये स्टेबल वर्जन है, ऐसा मत सोचना कि बीटा वर्जन है कोई भी, ये एक स्टेबल वर्जन है। तो आपके फ़ोन पर भी ये अपडेट आ चुका है, तो जाओ फटाफट और इसको अपडेट कर लो। बाकी अभी ये अपडेट हो जाएगा उसके बाद मैं आप लोगों को आगे मिलता हूँ। ऑल राइट दोस्तों, तो फाइनली अपना iOS 18 जो है अपडेट हो चुका है, जो कि मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे जाता हूँ मैं सेटिंग के अंदर, तो सबसे पहले तो देखो आप यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंजेस आ चुके हैं, जो कि ये डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस था ये ऊपर रहता था जो कि नीचे आ चुका है। यहाँ पे सीरी और यहाँ पे सारी जो चीज़ें हैं ना वो थोड़े बहुत अप एंड डाउन हो चुकी हैं। और ये जो बैटरी वाला यहाँ पर आता था पहले ऑप्शन, ये अब यहाँ ऊपर आ चुका है। अगर हम बात करते हैं सबसे पहले अपडेट की, तो यहाँ पर मैं जर्नल में जाता हूँ और देखो यहाँ का भी जो है थोड़ा बहुत चेंजेस हो चुका है। अब अगर हम जाते हैं यहाँ पे अपडेट अबाउट के अंदर, तो आप लोग देख सकते हो iOS 18 जो है वर्जन चल रहा है अपने में आईफोन का, जो कि मैंने आपको दिखा था। और यहाँ पे आप लोग देखो कि छत्तीस पॉइंट अट्ठानवे जी बी अवेलेबल था उस टाइम जब ये फ़ोन मैंने अपडेट नहीं किया था। और अभी देखो यहाँ पे 35 यानी कि जो अवेलेबल स्पेस था वो घटा है। तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ जो अवेलेबल स्पेस था वो घट चुका है। अगर हम उसके बाद आते हैं यहाँ पे मॉडम फर्मवेयर पे, जहाँ पे six point zero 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 था वो अब सेवन पॉइंट जीरो जीरो हो चुका है। तो इसमें थोड़ा सा चेंजेस था और यहाँ पे भी देखो आप लोग कि इसमें भी थोड़ा सा चेंजेस आ चुका है। अब अगर मैं बात करूँ इसके यहाँ पर, तो आप लोग देखो इसके इसमें कुछ कुछ चेंजेस हैं, जहाँ पे एप्पल केयर एंड वारंटी आ रहा है जो कि पहले कवरेज आता था, उसी के साथ इसके अंदर और भी काफ़ी चीज़ें जो है चेंज हो चुकी हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो auto fill password, background app refresh, यहाँ पे आपको कई सारे जो चेंजेस देखने को मिलेंगे। अब मैंने आपको iOS 18 तो दिखा दिया कि इसके अंदर अपडेट हो चुका है और किस तरह करना वो भी मैंने आपको बता दिया। और जिनके अंदर ग्रीन स्क्रीन का इशू आने वाले की दिक्कत थी उसके लिए मैंने बता दिया कि आप कैसे अपडेट कर सकते हो। अब देखो अगर हम बात करें यहाँ पे बैटरी की, देखो यहाँ पे आइकन भी आपको थोड़ा देखो, यहाँ पे फोन देखो थोड़ा लैग भी हो रहा है क्योंकि अभी प्रॉपर जो है फ़ोन ऑफ नहीं हुआ है। मैं इसको एक बार ऑफ करूंगा फिर ऑन करूंगा, उसके बाद ये जो है स्टेबल हो जाएगा। अभी पहली बार अपडेट हुआ है तो थोड़ा सा दिक्कत आएगी हल्की सी, बट उसके बाद ठीक हो जाएगा। बट अगर मैं बात करूँ इसके हीटिंग इशू की, तो फ़ोन बिल्कुल भी हीट नहीं हुआ, ये अच्छी बात लगी मुझे। और यार मैं मतलब क्या ही बोलूँ कि ये जो अपडेट है, ये मैंने इसका पहले भी बीटा वर्जन जो है इसका डेवलपर बीटा जो है इंस्टॉल किया था इसके अंदर, और सच में बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स था क्योंकि ये बग फ्री था, बग बहुत कम थे इसके अंदर, तो स्टेबल वर्जन था, तो जिसकी वजह से मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आई थी और वही जो है आपको इस टाइम देखने को मिला। तो यहाँ पे आपको देखो यहाँ बैटरी जो है ऊपर आ चुकी है। अगर मैं बैटरी हेल्थ के अंदर जाता हूँ और यहाँ पर जाता हूँ तो देखो बैटरी मेरी पहले भी 87% थी और अब भी 87% है। अगर आपकी बैटरी हेल्थ जो है डाउन हो जाती है तो डरना मत कि हाँ अपडेट के बाद ख़राब हुई, वो रिकैलिब्रेट हुई है, यानी कि आपकी बैटरी पहले डाउनग्रेड हो चुकी थी बट अपडेट के अंदर दिखाने था। अब अपडेट जो पूरी तरह से सॉफ्टवेयर री इंस्टॉल हुआ है उसके बाद आपकी जो बैटरी है वो उस पोजीशन पे आ चुकी है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें और भी चीज़ों की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हो चुके हैं, जो कि यहाँ पहले नीचे कई सारे ऐप आते थे, यानी कि जितने भी हम बाहर home screen पे ऐप यूज़ करते हैं वो सारे ऐप यहाँ पे शो करता था, बट वो सारी चीज़ें यहाँ से रिमूव हो चुकी हैं। अब सिर्फ मेन मेन चीज़ें हैं जो कि ऐप्स, अगर आप ये ओपन करते हो तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे आपके सारे ऐप, यानी कि उसको एक ग्रुप में जो है कंप्रेस कर दिया गया है और इसके अंदर आपको सारे के सारे आपको ऐप देखने को मिल जाएंगे यहाँ से, ये देख सकते हो। अब इसी के साथ आपको एक चीज़ मतलब है तो इसके अंदर कई सारी चीज़ें, बट मैं सोच रहा हूँ कि इसके जो मेन मेन फीचर्स हैं वो मैं आपको अलग वीडियो के अंदर बताऊं, क्योंकि ये वीडियो अगर मैं बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, जिसकी वजह से आप भी बोर हो जाओगे। तो आपको मैंने बता दिया कैसे अपडेट करना है, तो इस तरह से आप अपने फ़ोन को अपडेट कर सकते हो iOS 18 पे। और ये स्टार्ट होता है iPhone ten R, iPhone ten S, iPhone ten S max, iPhone eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, जितनी सीरीज सभी, और आईफोन 16 तो जो ऑलरेडी इसी पे आए गए। यहाँ पर आपको कुछ वॉलपेपर भी न्यू देखने को मिल जाते हैं, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे अगर हम न्यू वॉलपेपर पे जाते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे ये वॉलपेपर जो न्यू आया है इसके अंदर, तो यहाँ से आप वॉलपेपर भी आप देख सकते हो कि इसमें आपको एक दो वॉलपेपर जो है एक्स्ट्रा देखने को मिल जाएगा। तो ये है iOS 18 का वॉलपेपर, यहाँ से आप चेंजेस कर सकते हो, ये भी कर सकते हो, ये भी कर सकते हो। ये सारे फीचर मैं आपको बताऊंगा जब इसका बताऊंगा कि आपको इसमें ये फीचर देखने मिलते हैं। यहाँ से आप ये सारी चीज़ें, बस मैं थोड़ा सा बताना था आपको, ओवरव्यू देना था कि हाँ कितने चेंजेस आए हैं इसके अंदर। बाकी आप लोगों ने देख लिया कि कैसे आप अपने आईफोन के अंदर iOS 18 का सॉफ्टवेयर जो है डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हो। सो दोस्तों ये थी iOS 18 update करने की वीडियो जो कि आप लोगों ने देख लिया, और इसी तरह से आप अपने फ़ोन के अंदर इसको अपडेट कर सकते हो। बाकी अगर आप लोग वेट करना चाहते हो तो 4 से 5 दिन के अंदर इसका फुल रिव्यू लेके आऊंगा मैं कि फ़ोन के अंदर क्या प्रॉब्लम आ रही है, क्या प्रॉब्लम नहीं है। वैसे मेरे पास आईफोन 13 भी है, उसके अंदर भी ये अपडेट मैं करके देखूंगा और फिर उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कोई उसके अंदर इश्यू आया है या फिर नहीं। तो अगर आप लोग वेट करना चाहते हो तो वेट कर लो रिव्यू वीडियो का, उसके बाद आप अपना डिसीजन ले सकते हो कि आपको iOS 18 update करना है अपने फ़ोन के अंदर या फिर नहीं। सो I hope कि आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।